आज ही डाउटनेट आप डाउनलोड करें डाउटनेट पर होगा अब आपके सभी Maths, Chemistry, Physics और Biology डाउट्स का सफाया बस अपने Question की Photo खीचो उसे Crop करो और तुरंत वीडियो Solution पाओ डाउनलोड नाओ Hello everyone, तो हमारे पास Question है जिसमें हमें कहे Which of the following equations does not have a solution in integer? हमें Question में कहा, हमीं 4 option दिया है तो आधर हम इसको इकोशन करते तो x के वेल्यो आती है 1 राएट तो हमें साइन में जाके minus 1 और हो जएगा यहांसे x equals to 0 आता है जो की एक in integer है हमारे पास satisfy कर रहा है आधर हम Option 2 चेक करेगे तो वह हमारे पास x-1 equals to 3 तो यहां से x की value निकालते हैं वो आते हैं हमारे पास 3 and minus 1 right hand side में जाके plus का 1 होजेगा तो यहां से हमारे पास जो x आएगा वो 4 आएगा तो यह भी हमारे पास integer है ठीक है तो अगर हम option third check करें तो option third है हमारे पास 2x plus 1 equals to 6 तो इसको solve करते तो 2x equals to 6 and plus 1 right hand side में जाके minus 1 होजेगा तो यहां से हमारे पास आजेगा 2x equals to 5 और x के value आजेगी 5 divided by 2 जो कि एक integer नहीं है तो और हमारे पास जो fourth option है वो हमारे पास 1 minus x equals to 5 तो यहां से minus x जो आजेगा 1 right hand side में जाके minus 1 होजेगा 5 minus 1 minus x equals to हमारे पास आजेगा 4 तो यहां से हमारे पास जो x के value आगी वो हमारे पास आगी minus 4 तो यहां से हमारे पास x जो आगया वो आगया हमारे पास minus 4 जो कि एक integer है तो हमारे पास जो option cracked होजेगा वो third होजेगा क्योंकि इसमें हमारे पास integer टीजर नहीं आया, ठीक है, तो हमारे पास option 3rd crack होजेगा, 2x plus 1 equal to 6, इसकी जो x की value आती है, वो 5 by 2 आती है, जो कि इंटीजर नहीं है, thank you.